Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस पोएट Edgar Guest की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Have You Earned Your Tomorrow. इसे 1916 में पब्लिश किया गया था। ये पोएम 16 lines की है जो कि फोर quatrains में बांटी गई है। हर quatrain की राइमिंग स्कीम है A A B B. Friends, इस पोएम की थीम है love and kindness towards others, यानी जो अपने फेलो ह्यूमन बींग्स हैं उनके लिए किस तरह हमारे मन में काइंडनेस होनी चाहिए, लव होना चाहिए और किस तरह हमेशा हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए। यही इस पोएम का पूरा मकसद है। ये पोएम एक मोटिवेशनल पोएम है और लोगों को दूसरों की हेल्प करने के लिए मोटिवेट करती है। फ्रेंड्स, Edgar Guest एक ब्रिटिश बॉर्न अमेरिकन पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 20 अगस्त 1881 में और उनकी डेथ हुई थी 5 अगस्त 1959 में। साथ ही उन्हें पीपल्स पोएट भी कहा जाता है क्योंकि उनकी ज़्यादातर पोएम्स जो होती हैं वो लोगों को मोटिवेट करने के लिए हुआ करती हैं। उनकी फेमस वर्क्स में the Panama Canal, Just Folks, All That Matters ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Is anybody happier because you passed his way, यानी क्या कोई खुश है क्योंकि तुम उसके रास्ते से गुजरे हो? क्या तुम्हें देखकर किसी के मन में कोई खुशी आई है? Does anyone remember that you spoke to him today, और क्या किसी को ये बात याद है कि तुमने आज उससे बात की, तुम आज उससे मिले, यानी क्या तुम्हें कोई याद रखता है? This day is almost over and its toiling time is through, यानी ये दिन लगभग ख़त्म होने पर है और इसमें जो टॉयलिंग टाइम है यानी वो समय जब हम काम करते थे वो समय भी अब बीत चुका है, यानी ये दिन अब ख़त्म होने वाला है। Is there anyone to utter now a kindly word of you, और अब क्या तुम्हारे बारे में कोई एक काइंडली वर्ड कहेगा, यानी क्या कोई तुम्हें याद करेगा, तुम्हारी काइंडनेस को याद करेगा और उसके बारे में कहेगा इस पूरे दिन में तुमने क्या ऐसा कोई अच्छा काम किया है? यानी एक तरह से कहें तो यहाँ पर पोइट जो है वो क्वेश्चन कर रहा है कि क्या तुमने इस पूरे दिन में जो समय बीता है उसमें कोई अच्छा काम किया है जिसके लिए लोग तुम्हें याद रखें।
Did you give a cheerful greeting to the friend who came along? यानी तुमने अपने उस दोस्त को जो अचानक से तुम्हें रास्ते में मिल गया, उसे एक चीयरफुल ग्रीटिंग दी है, उसे देखकर खुश होकर तुम उससे मिले या नहीं? और a churlish sort of howdy and then vanish in the throng. Friends, throng का मतलब होता है भीड़। तो क्या तुमने अच्छे से खुश होकर अपने दोस्त से मुलाकात की या उसे एक बोरिंग सा, एक ख़राब एक्सप्रेशन के साथ सिर्फ एक हाउडे कहा और भीड़ में जा कर के मिल गए? क्या तुमने अपने दोस्त से एक सही मुलाकात की या नहीं की? Were you selfish pure and simple as you rushed along the way? या तुम सेल्फिश थे और सिंपली अपने रास्ते भाग गए, अपने दोस्त के लिए तुमने इंतज़ार नहीं किया, तुम उससे सही तरीके से मिले नहीं, बस बिल्कुल अपनी सेल्फिशनेस दिखाते हुए उसे वहीं उस भीड़ में छोड़कर तुम चले गए। और is someone mighty grateful for a deed you did today? या कोई बहुत ग्रेटफुल है, तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा ग्रेटफुल है कि तुमने उसके लिए कुछ किया, इस बात को सोच सोच कर वो तुम्हें याद करे। तो तुम्हारा दिन आखिर कैसा गया? क्या तुमने कुछ अच्छा किया या तुमने कुछ ख़राब किया? पोइट यहाँ पर इसी सवाल का जवाब मांग रहा है। Can you say tonight in parting with the day that's slipping fast? यानी क्या आज रात तुम कह सकते हो इस दिन के बारे में जो कि बहुत ही जल्दी बीत रहा है। That you helped a single brother of the many that you passed. कि जितने भी दोस्त तुम्हारे, जितने भी लोग तुम्हारे बगल से गुजरे थे, उनमें से किसी एक का भी तुमने कुछ भला किया हो, यानी तुमने किसी एक भी इंसान की हेल्प की है आज पूरे दिन में, क्या तुम ये बात कह सकते हो? Is a single heart rejoicing over what you did or said? Friends, rejoice का मतलब होता है खुशियाँ मनाना। तो पोइट कह रहे हैं कि क्या एक अकेला भी ऐसा दिल है, एक अकेला ऐसा इंसान है जो खुश होगा? क्यों? क्योंकि तुमने उससे कुछ ऐसा कहा या उसके लिए कुछ ऐसा किया। तुम्हारी किसी हरकत के कारण क्या कोई आज खुश हुआ होगा? Does a man whose hopes were fading now with courage look ahead? और क्या तुमने किसी को होप दिया है, उसे मोटिवेट किया है, एक ऐसे आदमी को जिसकी होप, जिसकी उम्मीद धीरे धीरे घट रही थी, मगर अब उसमें दोबारा से करेज आ गई है, हिम्मत आ गई है। तो क्या तुमने ऐसा कोई अच्छा काम किया है अपने पूरे दिन में? अब शाम हो गई है, अब तुम मुझे बताओ।
Did you waste the day or lose it? Was it well or sorely spent? यानी क्या तुमने अपना दिन बर्बाद कर दिया, उसे खो दिया या उसे अच्छी तरह से बिताया है? यानी तुमने अपने दिन में क्या किया, कोई अच्छा काम किया या कोई बुरा काम किया, अपने दिन को पूरा बर्बाद कर दिया या पूरी तरह उसे यूज़फुल बनाया अच्छे कामों से। Did you leave a trail of kindness or a scar of discontent? यानी पोएट कहते हैं कि क्या तुमने अपने अच्छे कामों से, अपनी काइंडनेस से, काइंड वर्क से एक ट्रेल छोड़ दिया, एक रास्ता बना दिया अपने अच्छे कामों का, या अपने डिसकंटेंट के कारण, अपनी बुरी हरकतें, अपने बुरे कामों के कारण लोगों के मन पर एक स्कार, यानी एक तरह से कहें तो एक घाव छोड़ दिया। यानी पोएट कहते हैं कि अगर तुम अच्छे काम करोगे तो वो एक रास्ता बना देते हैं जिस जो तुम तक जाता है, तुम्हारे अच्छे कामों तक जाता है। लेकिन अगर कुछ गलत करोगे तो वो लोगों के मन पर, उनकी आत्मा पर एक स्कार यानी एक घाव छोड़ जाता है। As you close your eyes in slumber, do you think that God would say? और जब तुम अपनी आंखें बंद करते हो स्लम्बर के लिए, यानी नींद के लिए, सोने के लिए, जब तुम अपनी आंखें बंद करते हो तो तुम्हें क्या ऐसा लगता है कि भगवान तुमसे कहेंगे? You have earned one more tomorrow by the work you did today. कि तुमने आज जो कुछ भी काम किए हैं, जितने भी अच्छे काम किए हैं, उसके कारण तुम्हें एक और दिन मिलता है जीने के लिए। तुमने अपने लिए एक और दिन अर्न किया है, कमाया है अपने अच्छे कामों से, तुम एक और दिन जी सकते हो। तो तुम्हें लगता है कि तुमने ऐसा कुछ अच्छा किया है कि गॉड खुद तुमसे ये आकर कहेंगे। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म हो जाती है। पोएट बेसिकली इस पूरे पोएम में हमें मोटिवेट कर रहा है कि हम अपने फेलो ह्यूमन बींग्स के साथ एक अच्छा बिहेवियर रखें और साथ ही हमेशा उनकी हेल्प करें। अपने फ्रेंड्स को, अपने ह्यूमन बींग्स को सही समय पर हेल्प करने से ही हम गॉड के करीब पहुंचेंगे और हमारी लाइफ जो है वो हैप्पी और पीसफुल बनेगी। तो फ्रेंड्स ये थी Edgar Guest की poem Have You Earned Your Tomorrow.